बाथरूम में कौन से टाइल्स लगानी चाहिए? जी हाँ, नमस्कार, मैं Hemraj menariya और आप देख रहे हैं YouTube channel. चैनल को अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि बहुत महत्वपूर्ण जानकारी आपको इस चैनल पर हमेशा मिलती रहती है। किचन में कौन सी टाइल लगाएं या बाथरूम में कौन सी टाइल लगाएं, आज इसके ऊपर बात करेंगे अपन। सबसे ज़्यादा कंफ्यूज रहता है अपन जब किसी शोरूम में टाइल्स लेने पहुंचते हैं तो आप जाते हो तो डिस्प्ले में बहुत सी प्रकार की टाइल्स आपको देखने को मिलती हैं, चाहे वो अठारह बारह की हो, चाहे वो चौबीस बारह की हो, दो बाई दो हो, चार दो हो, सभी प्रकार की टाइल्स आपको किसी भी शोरूम में देखने को डिस्प्ले में आराम से मिल जाएगी और डिजाइनें बहुत सी रहती है। तो आपको यूँ लगता है कि ये भी लगा ले, ये भी लगा ले, लेकिन क्या आपको पता है कि आपके बाथरूम के लिए कौन सी टाइल्स बेस्ट रहेगी? तो आज ज़रूर इस वीडियो को अंत तक देखें, आपको पता चलेगा कि बाथरूम के लिए बेस्ट कौन सी टाइल्स रहेगी। सबसे पहले मैं आपको बता देना चाहता हूँ, अगर आप बाथरूम अगर आपका मकान का छोटा है, बात मेरी समझने का प्रयास करना और ध्यान से सुनना, आपने मकान बनाया है और बाथरूम अगर छोटा है तो आपको अट्ठारह बारह टाइल्स लगानी चाहिए। ऐसा ना हो कि छोटा बाथरूम है, आपने चार दो खरीद ली, फिर उसमें वेस्ट आया, फिर आपको नुकसान हो सकता है। क्योंकि जब छोटा बाथरूम होता है ना तो उसके अंदर छोटी टाइल्स लगती है, वो कटिंग भी नहीं आती और लग जाती है। अगर छोटा बाथरूम है अगर आपने चार दो टाइल्स खरीद ली या फिर दो बाई दो की खरीद ली, बड़ी टाइल्स खरीद ली, तो आपको जो वेस्ट पड़ेगा ना वो आपका वेस्ट जाएगा कटिंग में, क्योंकि वो आपको कुछ काम आने वाला नहीं है, क्योंकि उसके रेशे भी आगे मिलाने पड़ते हैं। अगर वो रेशे नहीं मिलते हैं तो वो टाइल्स वेस्ट जाती है और वो आपके नुकसान का ही कारण है, दूसरा कुछ नहीं जाएगी। अठारह बारह में क्या होता है, टाइल्स कटिंग होने के बाद आगे चल जाती है, अठारह बारह में ये साइज रहती है। और छोटा अगर बाथरूम है तो आप प्लेन टाइल्स लेने का काम करें। ऐसा ना हो कि छोटा बाथरूम है, आपने डिज़ाइन ले लिया तो भी आपके वेस्ट जाएगा। डिज़ाइन की मैं बात कर रहा हूँ, उसमें हाईलाइटर, डार्क और लाइट तीन प्रकार के शेड आते हैं उसमें भी। तो आप प्लेन टाइल्स लेने का काम करें। अगर डार्क लेना चाहते हैं तो डार्क लीजिए, अगर लाइट लेना चाहते हैं लाइट लीजिए, और ऐसा कोई हाईलाइटर आपको आपको पसंद आता है तो हाईलाइटर लीजिए, तो आपको ज़्यादा वेस्ट उसमें नहीं रहेगा और आपका बजट में काम सेट होगा। बड़ा बाथरूम है तो आप उसमें चार दो लगा सकते हैं, अठारह बारह लगा सकते हैं, चौबीस बारह लगा सकते हैं, अन्य प्रकार की बड़ी साइज लगा सकते हैं, या फिर बड़ी टाइल्स की कटिंग करके पट्टे बनाकर आप लगा लगा सकते हैं। अभी तो मार्केट में प्लैंक्स भी चल रहे हैं, आप प्लैंक्स लगा सकते हैं। वो अपने ऊपर निर्भर करता है कि अपने को कौन सा बाथरूम बनाना है। अच्छा बाथरूम बनाए तो फ्लोरिंग में भी आप बड़ी साइज लगा सकते हैं अगर बा-, आपका बाथरूम बड़ा हो। बाथरूम बड़ा होने के लिए आप ज़्यादातर अभी जो लग रही है वो चार दो लग रही है। चार दो बहुत से बाथरूम में आपने देखे होंगे, वाइट ब्लैक के कॉन्सेप्ट चल रहे हैं। आप जैसा मनपसंद डिज़ाइन हो, यूट्यूब पे आपको बहुत से ऐसे वीडियो देखने को मिलेंगे। मेरे इस चैनल पर बहुत से वीडियो आपको देखने को मिलेंगे चार दो में, जहाँ से बहुत अच्छे बाथरूम देखने को मिल रहे हैं। मैं आपको बता दूं, सिरामिक टाइल्स जैसा मैं बोल रहा हूँ, छोटे बाथरूम में अगर आप अठारह बारह लेते हो उसमें केमिकल लगाने की आपको जरूरत नहीं। लेकिन जब आप vitrified टाइल्स में, बड़ी टाइल्स में जाओगे, बड़े बाथरूम में जाओगे, तो आपको वहाँ पर केमिकल की जरूरत पड़ेगी। बिना केमिकल के आप बड़ी साइज के टाइल्स नहीं लगा सकते हैं। लगा तो सकते हैं लेकिन कुछ महीनों में, छः महीना साल भर में वो टाइल्स निकल सकते हैं। इस बात का आप विशेष तौर से ध्यान रखें, केमिकल कंपलसरी यूज़ करें, क्योंकि vitrified जो बॉडी आती है वो हैवी बॉडी आती है, पत्थर स्टोन जैसी बॉडी आती है, तो वो कुछ समय बाद सीमेंट को छोड़ देती हैं, तो दीवार से नीचे गिरने की भी संभावनाएं बनी रहती है और बन सकती है, इसलिए आप उसमें केमिकल का यूज़ करें। रही बात अब फ्लोरिंग की, तो फ्लोरिंग में आप दो बाई दो लगा सकते हो, चार दो लगा सकते हो, लेकिन चार दो अगर लगाते हो आप बड़े बाथरूम में तो मिस्त्री अच्छा ढूंढना पड़ेगा आपको। ऐसा नहीं चार दो लगाए नीचे गैप रह गया टाइल्स के अंदर, तो कुछ समय बाद पानी अंदर भीग गए और बाहर सीलन आना शुरू हो जाएगी। बाथरूम का आप फ्लोरिंग और वॉल वाटर प्रूफिंग ज़रूर करवाएं, क्योंकि अगर आप टाइल्स लगा रहे हैं, अगर आपने वाटर प्रूफिंग नहीं करवाया तो जिसे आप टाइल्स की सफाई करोगे ना, फ्लोरिंग में तो अमूमन आपने देखा होगा बाथरूम टॉयलेट कॉमन रहता है तो पानी नीचे रहता है, लेकिन वॉल पे भी आपको वाटर प्रूफिंग करवाना होगा, ताकि जब भी अगर आप टाइल्स की सफाई करते हैं पानी डालकर तो वो पानी टाइल्स के जो जॉइंट रहता है, जॉइंट आपके छः महीने साल भर में अगर रहते हैं और उसके बाद अगर जॉइंट खुलते हैं और वो पानी जॉइंट्स के अंदर दीवार में चला जाता है तो वो बाहरी दीवार के अंदर सीलन पैदा करता है और सीलन का बहुत बड़ा नुकसान अपने को होता है। जबकि आपने पुट्टी करवाई हो, किसी प्रकार कलर करवाए तो वहाँ से धीरे धीरे वो निकलना शुरू हो जाता है और बाहर की सतह पर वो चिपचिपा आना लगता है। इसीलिए आप इस बात का विशेष तौर से ध्यान रखें। वीडियो में अन्य प्रकार की जानकारी के लिए ज़रूर आप कमेंट कर सकते हैं, आप कुछ भी मुझसे पूछ सकते हैं। अगर आप वीडियो बनाने जैसा होगा तो मैं ज़रूर आपके कमेंट का वीडियो बनाकर आप तक शेयर करने का प्रयास करूंगा। ये वीडियो अच्छा लगा हो तो आप लाइक ज़रूर कर देना। अगर आप चैनल पर पहली बार हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना और हमेशा इस चैनल को लाड प्यार देते रहिए, क्योंकि बहुत महत्वपूर्ण जानकारी आपको इस चैनल पर हमेशा मिलती रहती है। मिलते हैं आने वाले एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय भारत, जय राजस्थान, वंदे मातरम।